Hello friends, Lattu Arya fashion designer में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी v neck की cutting और stitching. V neck आजकल बहुत trending के ऊपर है, तो सोचा इसके ऊपर क्यों ना इसके ऊपर ही वीडियो बनाई जाए। पूरी देखिएगा वीडियो। तो उसके लिए मैंने बुक रूम यहाँ पे ली हुई है। बुक रूम मैंने ऑन फोल्ड पे ली है। बुक रूम की जो मेरी चौड़ाई है वो है मेरी चार इंच ऑन फोल्ड पे और सिंगल ये आठ इंच है। और बाकी इसकी लंबाई आपको जितना भी डीप आप neck पहनना चाहते हो, लंबा पहनना चाहते हो, उतनी आपने रखनी है। तो मैंने सेवन इंच डीप रखा हुआ है अपना neck. आप सात इंच रख सकते हो, आठ इंच तक रख सकते हो, या जितना भी डीप आप पहनना चाहते हो। उसको मैंने बॉक्स की शेप यहाँ पे दे दी है, ठीक है। आगे मैंने थ्री इंच रखा है ब्रॉड और डीप मैंने रखा है ये सेवन इंच, मतलब साढ़े सात इंच ऐसे तिरछा आएगा। अगर आप तिरछा नापोगे उसको साढ़े सात या आठ इंच आएगा ये। तो v neck, v neck की जो डेप्थ है वो थोड़ी ज़्यादा ही रखनी होती है आपको। उसके बाद मैं यहाँ पे पौने इंच पे निशान लगा रही हूँ, मतलब जो एक इंच है हमारा उसे ट्वेंटी फाइव कम, ठीक है। और यहाँ पे भी हमें इन्हें इसी तरह से मार्क करते जाना है और उसको इस तरह से मिला लेना है नीचे। तो ये जो v neck है बहुत ही आसान होता है बनाने में, लेकिन फिर भी कुछ को डिफ़िकल्टीज लगती है v neck बनाने में। और मैंने फ्रंट और back दोनों का सेम बनाया है। जितना मैंने फ्रंट का बनाया है उतना ही मैंने back का भी बनाया है। back का मैंने साढ़े सात इंच डीप रखा है और फ्रंट का मैंने सात इंच रखा है, ठीक है। तो सेम प्रोसीजर रहेगा हमारा। देखिए इस तरह से हमारा आएगा फिर ये बुक रूम के ऊपर। अब चलिए इसको लगाते हैं कपड़ा। तो कपड़ा लगाने के लिए मैंने इसको कपड़ा इस तरह से रख लिया है और जो पैटर्न है हमारा वो हमने जिस पे हमने v neck काटा था, अंदर वाला जो हिस्सा है हमारा, उसको हमने कपड़े के ऊपर इस तरह से लगा लेना है। अब देखिए एक तरीका होता है neck को लगाने का। अगर आप पैटर्न इस तरह से लगाते हो ना तो फिर आपका जो neck की चौड़ाई है जितना आपने रखा है वो उतनी ही रहेगी। अदरवाइज़ क्या होगा, आपकी neck की चौड़ाई बढ़ जाएगी। अगर आप बिगनर्स हो तो फिर आपको डिफ़िकल्टी आ सकती है। तो ये सबसे अच्छा तरीका रहता है, कोई भी neck हो आप इस तरह से पैटर्न को संभाल के रखिए, बीच में पैटर्न लगा लीजिए, बाद में इसी तरह से जो साइड वाला neck है, जो neck है आपका, उसको इस तरह से बीचों बीच सिलाई आपने लगानी है। जैसे मैंने आप वीडियो में दिखा रही हूँ वैसा ही आपको भी करते जाना है। अब ये जो आप देख रहे हो, ये जो हमारा पैटर्न है इसके बिल्कुल बराबर होना चाहिए जो हमारा neck है। देखिए इसमें बिल्कुल बिल्कुल भी स्पेस नहीं बचना चाहिए बीच में। तो इसको आपने बस मिला करके जो neck बनेगा हमारा उसके ऊपर आपने सिलाई लगानी है, ठीक है। ये रफ कपड़ा है हमारा जिसके ऊपर मैं अभी सिलाई लगा रही हूँ। ये देखिए इस तरह से हमने सिलाई लगानी है। ये कच्ची सिलाई मैं यहाँ पर लगा रही हूँ। अब उसके बाद जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट कर लूँगी। क्वार्टर इंच मार्जिन रखना है, बाकी आपने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है। ये क्वार्टर इंच क्यों रखा, इसे हमने फोल्ड करना है, इसलिए हमने क्वार्टर इंच मार्जिन रखा है। तो अब इसको इस तरह से हमने फोल्ड करते जाना है ऊपर तक। ये देखिए इस तरह से फोल्ड करना है। ये कपड़े को अंदर दबाते जाना है और इसको फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर सिलाई लगाते जाना है।
तो इस तरह से मैं पूरा इसको सिलाई लगा लूँगी, कपड़े को मोड़ लेंगे अच्छे से। ये देखिए मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है। अब जो हमारा बीच वाला पैटर्न है उसको हम निकाल देंगे। यहाँ पर मैंने कच्ची सिलाई लगाई थी तो मैं इसको निकाल लूँगी। तो पैटर्न देखिए मैंने बीच से निकाल लिया है। अब हमने अपने नेक को इस तरह से फोल्ड करना है और नेक के सेंटर पे हमने एक नॉच लगाना है। अब कुर्ती लेंगे और कुर्ती के सेंटर, कुर्ती का भी हमने सेंटर निकालना है जहाँ से हमने अपने नेक को ज्वाइन करना है। ये देखिए इस तरह से मैंने इसके बराबर कर लिया है और बिल्कुल बीच में सेंटर में मैं यहाँ पर भी नॉच लगाऊंगी ताकि हमारा जो नेक है वो इधर उधर ना हो, मतलब बिल्कुल सेंटर में हमारा नेक आए। अब हमने राइट साइड अंदर की तरफ को रखनी है और पहले हम सेंटर से एक सिलाई लगाएंगे, सिक्योर करेंगे ताकि हमारा नेक इधर उधर खिसके ना, बिल्कुल भी हमारा नेक बिल्कुल फिनिशिंग के साथ बने। एक बात याद रखिए, जो नेक है मतलब जो कुर्ती है वो नेक से बनती है, चाहे जितनी मर्जी गलतियां हो कुर्ती में, अगर आपका नेक सही है तो वो सारी गलतियां फिर ढक जाती हैं आपकी। बट अगर आपका नेक ही अच्छा ना बना होगा तो फिर आप जितनी मर्जी फिटिंग कर लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, तो वो फिर आपका देखने में भी सुंदर नहीं लगेगा। तो अब हमने बुक रूम के ऊपर देखिए इस तरह से सिलाई लगानी है और जहाँ पर आपका वी बन रहा है वहाँ पर अपनी सुई को गाड़ के रखना है, ठीक है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर लेंगे क्वार्टर इंच मार्जिन रखते हुए। एक्स्ट्रा फैब्रिक को हमने कट कर लेना है। कट करने के बाद हमने इस पर भी छोटे छोटे नॉचेस लगाने हैं ताकि हमारा नेक इजीली पलटे। जहाँ पर हमारा वी बन रहा है वहाँ पर भी हमने एक नॉच लगाना है, इससे हमें पलटने में आसानी रहेगी और हमारे कोई भी प्लीट्स नहीं पड़ेगी जब हम राइट साइड की तरफ को इसको टर्न करेंगे। तो अब देखिए इस तरह से हम इसको पीछे रॉन्ग साइड की तरफ को पलट लेंगे और इसके ऊपर आप पहले अच्छे से आयरन कर लीजिए, प्रेस कर लीजिए। उसके बाद इसके ऊपर टॉप स्टिच लगाना है। ये देखिए मैं यहाँ पर टॉप स्टिच लगा रही हूँ। तो कपड़े को आपने अच्छे से बराबर करती हूँ क्योंकि मेरा लाइनिंग वाला फैब्रिक है ये, तो अच्छे से मैं सिलाई लगाते लगाऊंगी इसको, फैब्रिक को साइड को हटाते हुए इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। आप फ्रंट और back का v neck बना सकते हो, बहुत सुंदर लगता है। देखिए मेरा v neck यहाँ पर बनकर तैयार हो गया है। अब मैं आपको इसको वेयर करके भी दिखाऊंगी कि किस तरह से लग रहा है ये, ताकि अगर आपके भी बनाने की इच्छा हो तो फिर आप बना सकते हो, अगर पसंद है तो बना सकते हो। वीडियो अगर पसंद आएगी तो आप लाइक भी कर सकते हो, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है नेक्स्ट वीडियो के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसको वेयर कर लिया है, सूट मेरा तैयार हो चुका है और अभी प्रेस वगैरह मैंने कुछ नहीं की थी, उससे पहले ही मैंने इसको बस पहन लिया क्योंकि मुझे आपको दिखाना था। और देखिए ये रहा इसका back V neck. So thank you.